इस वीडियो में आपको दिख रहा होगा कि सभी साइकिल सवार एक दूसरे को बिना ओवरटेक किए एक दूसरे के पास झुंड बनाकर चल रहे हैं। स्टेडियम के अंदर की ट्रैक साइकिलिंग प्रतियोगिता में भी साइकिल सवार एक दूसरे के पास बहुत पास-पास चलते हैं। क्या आपने सोचा है कि ऐसा क्यों कर रहे हैं? साइकिल की रेस में हवा के व्यवहार को समझना बहुत महत्वपूर्ण है। जब आप कोई गाड़ी या साइकिल चला रहे होते हैं तो आपको लगातार ऊर्जा देनी होती है, नहीं तो आप धीमे हो जाते हैं। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि आप पर गति की विपरीत दिशा पर एक प्रतिरोधक बल लग रहा होता है और इस प्रतिरोधक बल का अधिकतर हिस्सा पहिए और सड़क के बीच घर्षण से नहीं बल्कि हवा के बल से लगता है। वैज्ञानिकों ने पता लगाया है कि प्रोफेशनल साइकिलिंग प्रतियोगिताओं में साइकिल सवार पर लगने वाले कुल प्रतिरोधक बल का 90% हिस्सा हवा के प्रतिरोध के कारण लगता है और इसीलिए इस प्रतिरोध बल को कम करने के लिए साइकिल सवार एक के पीछे एक इस तरह झुंड बनाकर चलते हैं और ऐसा करने से पीछे वाले साइकिल सवारों को सबसे आगे वाले साइकिल सवार की तुलना में काफ़ी कम मेहनत करनी पड़ती है। किसी स्थिति में बैठकर साइकिल चला रहे व्यक्ति पर लगने वाला हवा का प्रतिरोध बल तीन कारकों पर निर्भर करता है और ये तीन हैं सामने से दिखने वाला वस्तु का क्षेत्रफल, हवा का घनत्व या डेंसिटी और साइकिल की गति, और इनके बढ़ने से हवा का प्रतिरोध बल भी बढ़ता है। पहले क्षेत्रफल पर चर्चा करते हैं। सामने से दिखने वाला वस्तु का क्षेत्रफल, इसका क्या अर्थ है? मान लीजिए आपके दोस्त ने एक बॉल सामने से आपकी ओर को फेंकी, तो सामने से बॉल को आता हुआ देख आपको यह बॉल एक वृत्त या सर्कल जैसी दिखेगी। इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि आप इस बॉल पर सामने से रोशनी डालें तो इसकी परछाई कैसी दिखेगी और उसका क्षेत्रफल क्या होगा। इसकी परछाई सर्कल बनेगी। इसीलिए बॉल पर लगने वाले प्रतिरोध बल को निकालने के लिए वैज्ञानिक इस वृत्त के क्षेत्रफल को लेंगे जो कि पाई आर स्क्वायर है, न कि इस बॉल या गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल को जो कि फोर पाई आर स्क्वायर है। क्षेत्रफल का प्रतिरोध बल पर लगने वाले प्रभाव को जानने के लिए गतिविधि करते हैं। समान माप के दो पेपर लेते हैं और इनको एक साथ समान ऊंचाई से गिराकर देखते हैं। तो ये लगभग एक साथ टेबल पर पहुंच रहे हैं। अब एक कागज की बॉल बना लेते हैं और अब इस पेपर और बॉल को फिर से समान ऊंचाई से गिराकर देखते हैं।
तो आपने देखा कि बॉल पहले गिर गई। ऐसा क्यों हुआ? क्या बॉल भारी थी इसीलिए? नहीं, कागज को मोड़ लेने से बॉल के वजन में कोई बदलाव नहीं होता है। इस आकार में बॉल का क्षेत्रफल काफ़ी घट गया और इसीलिए इस खुले कागज की तुलना में इस बॉल पर लगने वाला हवा का प्रतिरोध बल भी काफ़ी घट गया। यानी कि वस्तु का सामने से दिखने वाला क्षेत्रफल घटने से उस पर लगने वाला प्रतिरोध बल भी घटने लगता है। इसीलिए साइकिल चलाते वक्त प्रतिरोध बल कम करने का एक तरीका यह भी है कि हम अपने शरीर का सामने से दिखने वाला क्षेत्रफल जितना संभव हो उतना कम कर सकें। इस वीडियो को देखिए, इसमें सिमुलेशन के जरिए साइकिल सवार की अलग-अलग स्थितियों का अध्ययन किया गया है। पहली स्थिति बैठने की स्थिति है, जैसा कि अक्सर हम साइकिल या स्कूटी में बैठते हैं, लेकिन इसमें सवार के शरीर का अधिकतर क्षेत्रफल हवा के संपर्क में आता है। दूसरी स्थिति में सवार अपने हाथ तो हैंडल के बार से नीचे रखता है और अपने शरीर को भी इस तरह झुका लेता है। और ये देखिए, तीसरी पोजीशन में क्षेत्रफल बहुत कम करने के लिए सवार साइकिल की ट्यूब पर ही बैठ गया। वैज्ञानिकों ने पता लगाया कि दूसरी स्थिति में सवार का हवा के संपर्क में आने वाला क्षेत्रफल पहली पोजीशन की तुलना में 20% कम हो जाता है और तीसरी पोजीशन में सवार का हवा के संपर्क में आने वाला क्षेत्रफल पहली पोजीशन की तुलना में लगभग 34% कम हो गया, जबकि हवा का प्रतिरोध दूसरी पोजीशन में पहली पोजीशन की तुलना में 14% कम और तीसरी पोजीशन में पहली पोजीशन की तुलना में 32% कम हो जाता है। हालांकि तीसरी पोजीशन में हवा का प्रतिरोध बल सबसे कम लगता है, लेकिन यह बड़ी ही असुविधाजनक पोजीशन है। स्कॉटलैंड के Graeme Obree world champion cycle racer थे, जो कि आवर रिकॉर्ड प्रतियोगिता में भाग लेते थे और इसमें एक घंटे में सबसे ज़्यादा दूरी तक साइकिल चलानी होती थी और उन्होंने बैठने की स्थिति में बदलाव करके कई वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए। उनकी एक स्थिति में वे काफ़ी नीचे झुककर हाथ छाती के नीचे दबा लेते थे, इससे हवा का प्रतिरोध बल कम हो जाता था। कुछ साल बाद इस तरह से साइकिलिंग करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया, तो ओवरी ने एक नई पोजीशन का इजाद किया जिसे सुपरमैन पोजीशन कहते हैं। इसमें वे नीचे झुककर हाथ काफी आगे फैला लेते थे। उन्होंने फिर से वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, लेकिन कुछ समय बाद इस सुपरमैन पोजीशन में भी प्रतिबंध लगा दिया गया। हवा द्वारा लगने वाला प्रतिरोध बल हवा के घनत्व पर भी निर्भर करता है। समुद्र तल से पास वाली जगहों में हवा का घनत्व काफ़ी ज़्यादा होता है और जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है हवा का घनत्व घटता जाता है। गुजरात के गांधीनगर में, जहां पर मैं इस वक्त हूँ, समुद्र तल से ऊंचाई इक्यासी मीटर है, जबकि लद्दाख की समुद्र तल से ऊंचाई 3000 मीटर है। यानी कि लद्दाख में हवा का घनत्व गांधीनगर की तुलना में काफ़ी कम होगा। घनत्व का अर्थ है कि किसी निश्चित आयतन में हवा के कितने कण मौजूद हैं। यदि हम गांधीनगर में एक लीटर हवा लेते हैं और लद्दाख में एक लीटर हवा लेते हैं तो गांधीनगर की एक लीटर हवा में हवा के कण ज़्यादा होंगे, जबकि लद्दाख की एक लीटर हवा में हवा के कण कम होंगे। और इसीलिए अगर आप गांधीनगर में साइकिल चला रहे हैं तो आप पर हवा के ज़्यादा कण टकराएंगे और हवा का ज़्यादा प्रतिरोध बल लगेगा, जबकि अगर आप लद्दाख में साइकिल चलाएंगे तो हवा के कम कण टकराएंगे और कम प्रतिरोध बल लगेगा। अगर कोई साइकिल प्रतियोगिता ऊंचाई वाली जगहों में हो रही है तो वहाँ पर साइकिल सवारों पर हवा का कम प्रतिरोध बल लगेगा। आमतौर पर यात्री हवाई जहाज़ दस हज़ार से लेकर ग्यारह हज़ार मीटर की ऊंचाई पर उड़ते हैं और इस ऊंचाई पर हवा का घनत्व समुद्र तल की तुलना में केवल चौंतीस प्रतिशत होता है और इसीलिए तेज गति से उड़ने वाले हवाई जहाज़ पे हवा का प्रतिरोध बल काफ़ी कम लगता है। साइकिल या गाड़ी चलने से भी हवा का घनत्व बढ़ जाता है। जब साइकिल सवार आगे बढ़ता है तो सवार के अगले वाले हिस्से में हवा टकराती है और वहाँ पर हवा थोड़ी दब जाती है, जिससे साइकिल के अगले वाले भाग में हवा का घनत्व बढ़ जाता है। साइकिल के आगे जाने से यह हवा साइकिल के किनारों से होकर उसके पीछे की ओर आती है, लेकिन यह तुरंत मुड़कर साइकिल के पीछे की सारी जगह नहीं भर लेती है। इसीलिए साइकिल के पीछे हवा की मात्रा थोड़ी कम हो जाती है, जिससे हवा का घनत्व कम हो जाता है। यानी कि साइकिल चलाते समय साइकिल के आगे तो हवा का घनत्व ज़्यादा होता है, जबकि साइकिल के पीछे हवा का घनत्व कम हो जाता है। और इस बात को ध्यान में रखिएगा क्योंकि आगे यह हमारे काम आएगी। हवा का प्रतिरोध बल वस्तु की गति पर भी निर्भर करता है। जब साइकिल की गति बढ़ाते हैं तो हवा के कण और तेज गति से टकराते हैं और ज़्यादा प्रतिरोध बल लगाते हैं। साइकिल या गाड़ी चलने से हवा की गति पर एक और रोचक तरीके से बदलाव आता है, लेकिन यह साइकिल या गाड़ी के पीछे आता है और इसे हम एक गतिविधि से समझते हैं।
एक बर्तन में दूध ले लीजिए। इसमें फूड कलर इस तरह डालते हैं। अब एक चम्मच या लकड़ी की स्टिक्स डालकर इसे आगे की ओर को बढ़ाएंगे। ध्यान दीजिए कि चम्मच या लकड़ी की स्टिक के पीछे दूध में क्या हो रहा है। चम्मच के आगे जाने से या स्टिक के आगे जाने से दूध में घुमावदार भंवर बन रहे हैं। इसे आप पानी या चाय में भी कर सकते हैं। इन भंवरों के घूमने की दिशा देखिए। आप देख सकते हैं कि भंवरों का ये हिस्सा लकड़ी की स्टिक की दिशा में ही आगे की ओर जा रहा है, यानी कि इस जगह पर पानी पहले स्थिर था, लेकिन अब वो लकड़ी की गति की दिशा में आगे की ओर जा रहा है।
अगर आप रोड पे खड़े हों और वहाँ से कोई गाड़ी गुजरे तो आपने ध्यान दिया होगा कि गाड़ी के पीछे की हवा भी गाड़ी की दिशा में ही आगे की ओर को जाती है और इस बात को ध्यान में रखिएगा, यह बाद में काम आएगी। तो अब देखते हैं कि साइकिल सवार एक दूसरे के पीछे एकदम नज़दीक होकर क्यों चलते हैं और ऐसा करने से उन्हें क्या लाभ मिलता है। इस तकनीक को ड्राफ्टिंग कहते हैं। सबसे आगे वाला सवार हवा से उतनी ही गति से टकराता है जितनी गति से वह आगे की ओर को जा रहा होता है। साथ ही साथ उसके लिए हवा का घनत्व वही होता है जो उसके आसपास की हवा का होता है। लेकिन उसके पीछे आने वाले सवार के लिए स्थिति वैसी नहीं है। जैसा कि हमने कहा था कि गति करती हुई वस्तु के पीछे हवा का घनत्व थोड़ा कम हो जाता है, इसीलिए पीछे वाले सवार के लिए हवा का घनत्व कम हो जाएगा। साथ ही साथ पिछले वाले सवार के लिए हवा की सापेक्ष गति भी कम हो जाएगी, क्योंकि अगले सवार के जाने से वहाँ की हवा में एक भंवर बनता है जिसके अंदरूनी हिस्से में आगे की ओर को गति होती है, जो कि पिछले वाले सवार के गति की दिशा में है। इसका मतलब यह है कि पीछे के साइकिल सवारों के लिए हवा का घनत्व और हवा की सापेक्ष गति दोनों ही कम हो जाती है। इसकी वजह से पीछे वाले साइकिल सवारों पर लगने वाला हवा का प्रतिरोध बल आगे वाले साइकिल सवार की तुलना में काफ़ी कम हो जाता है। आगे वाले साइकिल सवार को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और उसकी ऊर्जा ज़्यादा खर्च होती है, जबकि पीछे वाले साइकिल सवारों को कम मेहनत करनी पड़ती है और उनकी ऊर्जा कम खर्च होती है। इसीलिए स्टेडियम के अंदर होने वाली साइकिल की टीम प्रतियोगिता में एक सवार कुछ समय के लिए आगे चलता है और उसकी ऊर्जा सबसे ज़्यादा खर्च होती है, जबकि उससे पीछे चलने वाले सवारों की ऊर्जा काफ़ी कम खर्च होती है। फिर थोड़ी देर बाद सबसे आगे वाला खिलाड़ी किनारे हो जाता है और सबसे पीछे चला जाता है ताकि अब उसकी ऊर्जा कम खर्च हो। बाहर खुले में होने वाली साइकिल प्रतियोगिताओं में भी सवार ऐसा ही करते हैं और बड़े झुंड बनाकर चलते हैं। ड्राफ्टिंग की इस तकनीक का इस्तेमाल कार रेसिंग में भी किया जाता है। खुले पानी में होने वाली तैराकी प्रतियोगिता में भी इसका इस्तेमाल होता है, जब एक तैराक के पीछे बाकी खिलाड़ी तैरते हैं। ट्रायथलॉन प्रतियोगिता में तीन खेल होते हैं, तैराकी, साइकिलिंग और दौड़, और इनमें भी ड्राफ्टिंग तकनीक का फ़ायदा उठाया जाता है। लेकिन आप बिना किसी कोच की निगरानी के ड्राफ्टिंग करने की कोशिश नहीं कीजिएगा, क्योंकि इससे दुर्घटना होने और चोट लगने की संभावना है। तो आज हमने देखा कि कैसे हवा के इस रोचक विज्ञान का अनेकों खेलों में इस्तेमाल किया जाता है। हमने जो प्रयोग किए उन्हें आप भी कीजिए और हवा के विज्ञान की खोज पड़ताल कीजिए। धन्यवाद।